हेलो गाइस, सो इस वीडियो में हम लोग एरे का एक और प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। वो क्या है चलिए देखते हैं। Best time to buy and sell the stock. Okay, so चलिए इसे समझते हैं क्या है। हमारे पास एक प्राइस का एरे दिया रहेगा, प्राइस का एरे दिया गया है जिसको एज्यूम कर लेते हैं। मान लीजिए सेवन है और एलिमेंट है one and then five three and then six and after that four. Okay, यहाँ पे फोर ही कर देते हैं, फाइव कुछ भी कर देते हैं, फोर कर देते हैं, फाइव टू बार रिपीट हो जाएगा तो फोर कर देते हैं। रिपीट भी होगा तभी कुछ नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे ऐसे टेस्ट केस दिया, टेस्ट केस से समझते हैं। सो, हमें करना क्या है कि बेस्ट टाइम टू बाई, सबसे अच्छा टाइम हो ख़रीदने का, और एंड सेल द stock, मतलब उसे ख़रीदने का सबसे अच्छा टाइम और बेचने का अच्छा टाइम कब होगा, जब प्रॉफिट मैक्सिमम होगी। ओके, हमको मैक्सिमम प्रॉफिट निकालना है। अब देखिए ये जो यहाँ पे देखिए इंडेक्सिंग जैसे इसकी स्टार्ट हुई zero one two three four five. Okay, ये डे है कि मतलब जीरो डे, मतलब वन वन से इंडेक्सिंग स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पे यहाँ से अज्यूम कर लेते हैं हमारा, तब समझ में आएगा। यहाँ से वन से इंडेक्सिंग स्टार्ट कर देते हैं। ओके, इंडेक्सिंग हमारा वन से one two three four five six, और ये डे दिया गया है कि पहले दिन का मतलब ये है, या तो सेवन में सेल हुआ होगा या तो बाई हुआ होगा, या तो सेकेंड डे वन में सेल हुआ होगा या तो बाई हुआ होगा, या तो फाइव में सेल हुआ होगा या तो बाई हुआ होगा, यही करना है। सो बेसिकली अब देखिए यहाँ पे समझिए कि मैक्सिमम प्रॉफिट कब आएगा। अब देखिए सेवन में बंदा अगर कोई ख़रीदा, सेवन, सेवन में ख़रीदा और वन में बेचा तो सिक्स रुपीज़ का, जो सिक्स रुपीज़ का हमारा रुपीज़ में लेते हैं, सिक्स रुपीज़ का लॉस हुआ उसको। क्या हुआ, लॉस हुआ। और अगर वही बंदा वन में ख़रीदा, अब फाइव में सेल किया, फाइव में सेल किया, वन में ख़रीदा और वन घटा दे तो हमारा उसको कितना फोर का प्रॉफिट हुआ। ओके, अब देखिएगा, और अगर वही वन में ख़रीद के और थ्री में सेल किया, थ्री में मतलब सेल किया वन में ख़रीद के, तो टू का प्रॉफिट हुआ। ओके, समझ रहे हैं। उसके बाद वन में ख़रीद के अगर सिक्स में सेल किया, वन में ख़रीद के, सॉरी यहाँ पे सिक्स में सेल किया तो वन में ख़रीदा, और तो हमारा प्रॉफिट जो हुआ फाइव हुआ प्रॉफिट। ओके, यहाँ पे जो हमारा प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट जो उसको हुआ फाइव का हुआ। तो हमें रिटर्न क्या करना है कि मैक्सिमम प्रॉफिट, मैक्सिमम प्रॉफिट ये मतलब फाइव रिटर्न करना है। ओके, सो अब चलिए अप्रोच समझते हैं। एक तो बेसिक अप्रोच है, वो क्या है चलिए देखते हैं, इसे पहले इरेज कर लेते हैं। सो एक तो हमारा बेसिक अप्रोच है कि हम लोग दो लूप लगाते हैं। दो लूप कौन सा रहेगा, बेसिकली इसकी कॉम्प्लेक्सिटी जो होगी एन स्क्वायर होगी। सो सिंपली हम लोग कॉम्प्लेक्सिटी जो अभी अप्रोच डिस्कस करने जा रहे हैं एन स्क्वायर होगा। ओके, कॉम्प्लेक्सिटी एन स्क्वायर होगा। सो हम लोग दो लूप लगाएंगे फॉर I is equals to zero to N, okay, ये होगा। और अब इसके, इसमें क्या करेंगे हम लोग, सम नाम से एक वेरिएबल असाइन कर देंगे। अब करना क्या है हमें कि हमें पहले मैक्सिमम मिनिमम सबसे वैल्यू और दोनों का डिफरेंस जो है मिनिमम मैक्सिमम दोनों का डिफरेंस लेना है, और जिसका डिफरेंस मैक्सिमम होगा वही हमारा होगा, आ, वही मतलब हमको रिटर्न करना। ओके, सो देखिए अब यहाँ फॉर लूप लगा दिए वन टू एन, और एक और फॉर लूप लगाएंगे फॉर जे जो है जीरो टू एन लगाएंगे। ओके, और यहाँ देखिए एक कंडीशन लगाएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे एक मैक्सिमम वेरिएबल ले लेते हैं, मैक्सिमम वेरिएबल लेंगे अगर मैक्स, और इसे सबसे पहले मैक्सिमम को इन टर्म मीन से इनिशलाइज कर देते हैं। ओके, सो, मीन से इनिशलाइज कर दिए और चेक किए if max is less than किसके, array of J, array of J minus array of I. Okay, so अगर ऐसा है तो हम मैक्स को अपडेट कर देंगे हम लोग यहाँ पे एरे ऑफ, अब यही जो वैल्यू यहाँ पे घटाने जो आई है वही हम मैक्स में अपडेट कर देंगे, जिसमें एट लास्ट क्या होगा कि जो मैक्सिमम डिफरेंस आएगा वो असाइन हो जाएगा मैक्स में, और सिंपली हम लोग रिटर्न कर देंगे मैक्स को। तो बेसिकली ये जो ट्रिक है, ये जो प्रोग्राम है वो हमारा ऑर्डर ऑफ एन जा रहा है कॉम्प्लेक्सिटी। ओके, सो हमको इसको ऑप्टिमाइज करना है। सो चलिए ऑप्टिमल सोल्यूशन देखते हैं। तो इसे हम लोग इरेज कर लेते हैं। इसको भी प्रोग्रामिंग बहुत आसान है, बस इतना ही कोड है, दो लूप लगाएंगे और मैक्सिमम ऐसा डिफरेंस देखेंगे जिसका जो मैक्सिमम हो, और उसी से बार बार ओवरराइट करते जाएंगे मैक्सिमम। अगर ऐसा मिलता है तो उसके बाद वही रिटर्न कर देंगे। हम जो अगली प्रॉब्लम जो डिस्कस करने जा रहे हैं उसकी जो कॉम्प्लेक्सिटी है क्या है कि होगी order of N. Okay, complexity जो होगी, कॉम्प्लेक्सिटी जो होगी वो ऑर्डर ऑफ एन होगी, जो हम लोग प्रॉब्लम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सिंपली हम लोग करेंगे कैसे, ओके, सो हम लोग एक वेरिएबल लेते हैं, इसको हम लोग कॉम्प्लेक्सिटी को रिमूव करते हैं ताकि हम लोग समझेंगे। यहाँ पे पहले कोड लिखते हैं सिंपली, मतलब एल्गो लिखते हैं, उसके बाद हम लोग समझते हैं उस एल्गो को। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इंटीजर टाइप का एक वेरिएबल लेते हैं। यहाँ पे इंटीजर टाइप का एक वेरिएबल लेते हैं इंट, और वो भी मैक्स प्रॉफिट, मैक्स प्रॉफिट, जिसमें ये होगा, आ, जिसको हम लोग असाइन कर देते हैं जीरो से। ओके, और एक और वेरिएबल लेते हैं, और वो क्या, मिनिमम प्राइस, मिनिमम मिनिमम प्राइस। ओके, अब देखिए हमको क्या चाहिए, मिनिमम प्राइस में सेल करना है, सॉरी मिनिमम प्राइस में ख़रीदना है और मैक्सिमम प्रॉफिट में बेचना है। ओके, सिंपली हमें यही करना है, तो उसे हम लोग असाइन कर देते हैं हम लोग इंट मैक्स से, इंट मैक्स से। ओके, इंट मैक्स से असाइन कर देते हैं। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से एक फॉर लूप लगाएंगे, फॉर आइट्रेट करेंगे, मतलब स्कैन करेंगे, I is equals to zero to हम लोग कहाँ तक, एन तक। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, मिनिमम प्राइस को हम लोग क्या करेंगे, इस लूप के अंदर लिखेंगे मिनिमम प्राइस को, प्राइस को हम लोग क्या करेंगे, मिनिमम हम लोग फाइंड करेंगे किसमें, आ, इसे इरेज कर देते हैं, सही नहीं दिख रहा। तो मिनिमम प्राइस इक्वल्स टू हम लोग क्या करेंगे, मिनिमम प्राइस, मिनिमम हम लोग निकालेंगे किसमें, किसमें, मिनिमम प्राइस में, मिनिमम प्राइस में, यहाँ पे मिनिमम प्राइस का यही लिख देते हैं, और एरे ऑफ, एरे जो हमारा है ये उसके आई में। ओके, इन मतलब सबसे मिनिमम वैल्यू निकालेंगे। ओके, ये हमारा एरे अज्यूम कर लेते हैं ए आर आर नाम का। ओके, ये अज्यूम कर लिए। उसके बाद मैक्सिमम प्रॉफिट हम लोग क्या करेंगे, मैक्सिमम यहाँ पे प्रॉफिट का प्रो है, उसमें हम लोग मैक्सिमम निकालेंगे, किसमें, किसमें मैक्सिमम निकालेंगे, मिनिमम प्राइस में और, सॉरी यहाँ पे मैक्सिमम प्राइस, मैक्सिमम प्रॉफिट में, मैक्सिमम प्रॉफिट में ये जो मैक्सिमम प्रॉफिट आएगा वो पहले का जो प्रॉफिट हो रहेगा वो मैक्सिमम प्रॉफिट रहेगा, वो पुराना वाला। अब जो नया अपडेट मान लीजिए उससे अधिक ज़्यादा वैल्यूज़ आया डिफरेंस, तो हम लोग मैक्सिमम, मैक्सिमम प्रॉफिट को हम लोग अपडेट कर देंगे। और इसमें सेकेंड वैल्यू क्या रहेगा हम लोग, हम लोग का ये रहेगा array of I, array of I, array मतलब ये प्रॉफिट दिया रहेगा, array of I minus minimum price, minimum price. Okay, जो हम लोग पहले ही फाइंड कर चुके हैं मिनिमम प्राइस, ये जो मिनिमम प्राइस फाइंड किए वो रहेगा। सो अब आइटरेट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखिए, यहाँ पे minimum price, minimum price, minimum, minimum price, minimum price पहले क्या है, इंट मैक्स, मैक्स सबसे मैक्स की सब, सबसे बड़ी वैल्यू है। ओके, अब मिनिमम फाइंड करना है तो हमारा मिनिमम प्राइस स्टार्टिंग में सेवन है, तो मिनिमम प्राइस मतलब प्राइस की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारा, मीन एम मीन और प्राइस की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारा सेवन हो जाएगा। क्यों सेवन होगा, सेवन और इंट मैक्स इन दोनों में मिनिमम कौन है, सेवन है। ओके, सो अब मैक्सिमम प्रॉफिट देखा जाएगा, मैक्सिमम प्रॉफिट हमारा जीरो है और यहाँ पे देखिए मैक्सिमम प्रॉफिट जीरो है, तो अब यहाँ पे मैक्स प्रॉफिट जो हमारा मैक्स प्रॉफिट प्रो नाम से डाल देते हैं। तो पुरानी वैल्यू हमारा जीरो है। अब देखिए एरे ऑफ आई सेवन, ये सेवन हो गया, seven minus minimum price, minimum price हमारा क्या है सेवन है, तो सेवन माइनस सेवन जीरो हो जाएगा। तो हमारा अभी जो मिनिमम प्राइस जो होगा वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, अभी हमारा जो मिनिमम प्राइस है वो हमारा जीरो हो जाएगा। अब सेकेंड बार आइट्रेट होगा जब I is equals to one आ जाएगा, तब देखिए अब यहाँ पे ये, ये, ये कंडीशन चलेगी, मिनिमम प्राइस हमारा सेवन है, मिनिमम प्राइस सेवन और ये हमारा वन, सेवन वन में मिनिमम कौन सा है वन है। तो अब जो मिनिमम प्राइस की वैल्यू आएगी, मीन प्राइस की वैल्यू आएगी, मीन प्राइस की वैल्यू आएगी वो हमारा वन हो जाएगा। अब देखिए अब मैक्स प्रॉफिट देख लिया जाए, मैक्स प्रॉफिट पुराना, अ, जीरो था हमारा और array of I, array of I जो है ये था हमारा। अब एरे ऑफ आई में हम लोग, अ, सब्ट्रैक्ट करेंगे मिनिमम प्राइस। अब मिनिमम प्राइस क्या होगा, ओके सो मिनिमम प्राइस हमारा क्या होगा, मिनिमम प्राइस हमारा वन है, तो वन में से वन सब्ट्रैक्ट होगा जीरो, जीरो आ जाएगा, तो फिर जीरो जीरो हो जाएगा, तो फिर प्रॉफिट की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, फिर हमारी प्रॉफिट की वैल्यू जीरो हो जाएगी। ओके, फिर हमारी प्रॉफिट की वैल्यू जीरो हो जाएगी और मिनिमम प्राइस की वैल्यू वन हो जाएगी। तो हमारा करेंट वैल्यू जो क्या होगा, सो हमारा करेंट वैल्यू जो होगा वो मिनिमम प्राइस की वैल्यू, मिनिमम प्राइस की वैल्यू हमारी सेवन हो जाएगी, सॉरी यहाँ पर वन हो जाएगी। अब मैक्स प्रॉफिट की वैल्यू हमारा जो हो जाएगा, प्रॉफिट की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगा हमारा जीरो। तो आई यहाँ पे आ गया और फिर आई को यहाँ पे लेगा। ओके, सो आई जब यहाँ फाइव पे आएगा तो अब देखिए फाइव और वन में मिनिमम कौन सा है, वन है मेरा। ओके, हमारा वन है, तो मिनिमम की वैल्यू, अब मिनिमम प्राइस में हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो अब चेक होगा मैक्सिमम प्रॉफिट हमारा जीरो है। अब देखिए अब और एरे ऑफ आई मतलब फाइव माइनस वन, अब यहाँ पे हमारी वैल्यू मिनिमम वन है तो फाइव माइनस वन क्या होता है फोर, फाइव माइनस वन, तो मैक्सिमम प्रॉफिट की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, इन दोनों में देखिए अब यहाँ पे पुराना हमारा जीरो था और अभी जो हमारा यहाँ पे सब्ट्रैक्ट होगा एरे ऑफ आई मतलब five minus minimum price, minimum price हमारा वन था तो अब सब्ट्रैक्ट होगा तो हमारा फोर हो जाएगा। जीरो और फोर में मैक्सिमम जो है कौन सा है, फोर है, तो हमारा मैक्स, मैक्सिमम प्रॉफिट जो हो जाएगा क्या हो जाएगा हमारा, हमारा हो जाएगा मैक्सिमम प्रॉफिट, अ, फोर हो जाएगा। ओके, मैक्सिमम प्रॉफिट यहाँ पे जो होगा, यहाँ पे मैक्स प्रॉफिट जो होगा यहाँ पे फोर हो जाएगा। तो हम सिंपली यहाँ पे फोर लिख देते हैं।
यहाँ पे फोर लिख दिए। सो अगली बार लूप चलेगा तो हमारा मिनिमम की वैल्यू क्या है, यहाँ पे मिनिमम की वैल्यू हम इरेज कर देते हैं, यहाँ पे मिनिमम की वैल्यू हमारा वन है। ओके, मिनिमम की वैल्यू हमारा वन है। तो अगली बार लूप चलेगा यहाँ पे थ्री पे। अब थ्री वन में मिनिमम कौन सा है, थ्री वन में मिनिमम मेरा जो है वन है, तो हम लोग ये अपडेट नहीं होगा, फिर मिनिमम प्राइस ही मिनिमम प्राइस में आ जाएगा। फिर मैक्सिमम प्रॉफिट देखा जाएगा, तो मैक्सिमम प्रॉफिट मेरा पुराना चार है, तो यहाँ पे फोर और देखा किसमें देखा जाएगा, फोर में देखा जाएगा। और देखिए एरे ऑफ आई मतलब थ्री माइनस वन, मतलब थ्री माइनस वन टू हो जाएगा। फोर टू में मैक्सिमम कौन है, फोर है, तो भी मैक्स की मैक्सिमम प्रॉफिट की वैल्यू फोर रहेगा। तो आगे फिर लूप चलेगा तो अब सिक्स आ जाएगा एरे। तो मिनिमम प्रॉफिट में देखा जाएगा कितना आएगा, वन। अभी देखिए वन और सिक्स में अगर देखा जाए, कंपेयर किया जाए, मिनिमम निकाला जाएगा, तो मिनिमम अगर वन और सिक्स में मिनिमम निकाला जाए तो क्या होगा, सिक्स आएगा, अब सॉरी वन आएगा, तो वन यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। तो अब मैक्सिमम प्रॉफिट की बात किया जाए, मैक्सिमम प्रॉफिट हमारा पुराना चार था, तो यहाँ पे मैक्सिमम प्रॉफिट के लिए हम लोग मैक्स निकालेंगे, तो मैक्सिमम प्रॉफिट हमारा चार था, तो यहाँ पे चार, और new value array of I मतलब six minus max minimum price क्या वन है, six minus one equals to five हो जाएगा। तो यहाँ पे फाइव जो है मैक्सिमम फाइव है, तो मैक्स प्रॉफिट की वैल्यू जो होगी फोर हट के फाइव हो जाएगी। ओके, तो फिर अगला लूप चलेगा फोर, तो फोर और वन में देखा जाएगा, फोर और वन में देखा जाएगा मिनिमम कौन है, तो वन है, तो मिनिमम प्राइस की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। फिर मैक्सिमम प्रॉफिट देखा जाएगा, मैक्सिमम प्रॉफिट में मैक्स हम लोग लेते हैं, मैक्स में हम लोग फाइव फाइव पहले था मैक्सिमम प्रॉफिट, और देखिए array of I, array of I मतलब फोर, फोर माइनस अब वन होगा, मिनिमम प्राइस घटेगा तो थ्री आ जाएगा। तो इन फाइव और थ्री मैक्सिमम कौन सा है हमारा, फाइव और थ्री मैक्सिमम है हमारा फाइव है। अब फाइव जो होगा वही मैक्स प्रॉफिट हो जाएगा। ओके, फाइव जो होगा हमारा मैक्स प्रॉफिट हो जाएगा, और हम लोग यही रिटर्न कर देंगे, मैक्स प्रॉफिट को ही हम लोग रिटर्न कर देंगे। ओके, चलिए अभी यही कोड, इसी कोड को हम लोग गीक फॉर गीक्स पे सबमिट करते हैं। ओके, ये जो हमारा प्रॉब्लम था गीक फॉर गीक्स का नहीं, लीट कोड का था। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली हम लोग जैसे बात किए थे, सबसे पहले हम लोग वेरिएबल ले लेंगे इंटीजर टाइप का, हम लोग मैक्सिमम हम लोग क्या करेंगे, एक प्रॉफिट नाम का एक वेरिएबल लेंगे। ओके, जिसे हम लोग जीरो से इनिशियलाइज कर लेंगे। और second variable minimum price, minimum price हम लोग लेंगे, जिसे हम लोग क्या कर देंगे, इंटीजर का सबसे मैक्सिमम वैल्यू जो है हम असाइन कर देंगे। ओके, सो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, फॉर लूप लगाएंगे, फॉर यहाँ पे फॉर लूप लगाएंगे, for int I is equals to, sorry यहाँ पे For int i is equals to zero and I is less than prices prices dot size okay इससे साइज पता लग जाएगा हमको। और उसके बाद हम लोग क्या कर देंगे, आई प्लस प्लस कर देंगे, जो हम लोग ट्रैवर्स सीधे कर रहे हैं सिंपली। अब उसके बाद हम लोग करेंगे क्या, हम लोग सिंपली यहाँ पे हम लोग क्या किए थे, मिनिमम प्राइस का, मिनिमम हम लोग प्राइस का, प्राइस का हम लोग क्या किए थे, हम लोग मिन निकाले थे, मिन निकाले थे, उसमें क्या क्या पास किए थे, मिनिमम अंडर इसको प्राइस, और सेकेंड वेरिएबल हम लोग पास किए थे प्राइसेस ऑफ, प्राइसेस ऑफ हम लोग एरे लिए थे, लेकिन यहाँ पे प्राइसेस है, प्राइसेस ऑफ आई पास कर दिए थे। और उसके बाद हम लोग मैक्सिमम प्रॉफिट के लिए हम लोग क्या करते थे, मैक्सिमम प्रॉफिट के लिए हम लोग सिंपली हमें हम लोग मैक्स निकालते थे, max, max profit, max pro था। और हम लोग क्या कर रहे थे, एरे ऑफ, सॉरी एरे नहीं, यहाँ पे प्राइसेस, प्राइसेस ऑफ आई में से हम लोग सीधे सिंपली हम लोग घटा दे रहे थे मिनिमम प्राइस से, ओके, मिनिमम प्राइस से घटा दे रहे थे। सो सिंपली यही कर रहे थे पूरा जब तक लूप ख़त्म होगा। अब उसके बाद हम लोग क्या कर रहे थे, रिटर्न कर दे रहे थे, रिटर्न मैक्स अंडर इसको प्रॉफिट को, ओके, सिंपली हम लोग यही कर रहे थे। तो अब इसे हम लोग रन कराते हैं, देखते हैं क्या आउटपुट आता है। तो अभी रन हो रहा है, तो अभी देखिए पेंडिंग में है। सो देखिए यहाँ पे एक्सेप्टेड हो चुका है। जैसे कि हम लोग टेस्ट केस में भी बात किए थे seven one five three six four और उसका आउटपुट भी फाइव ही आ रहा था। अब इसे सबमिट करते हैं। सो यहाँ पे देखिए, सो अभी जजिंग हो रहा है। सो यहाँ पे देखिए वन जीरो एट मिली सेकेंड जो है एटी फाइव पॉइंट सेवन मतलब थ्री सेवन यूज़र्स से फास्टर है हम लोग का सबमिशन। ओके, सो ये वीडियो इतना ही। So thank you guys and subscribe to my channel.